Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं Class 1 के लिए एक्टिविटी शीट आज मैं लेके आई हूँ, जिसे आप घर पे बना के बच्चों के साथ उनको शेयर कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से ये घर में आप अवेलेबल हो सकती है, बिकॉज़ आपके पास जो भी बुक्स हैं उनसे आप बना सकते हैं। तो आज की जो worksheet है वो रिलेटेड है Class 1 से। एंड यहाँ पे मैंने जो फर्स्ट करा है वो circle the vowel. First class में मोस्टली जितना भी सिलेबस होता है वो, अ, बेशक से डिफरेंट होता हो एवरी स्कूल का, लेकिन जो ग्रामर होती है वो मोस्टली सेम ही होती है। फर्स्ट class में बच्चों को वॉवल जो है वो बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया जाता है, इवन यूकेजी में ही करवा दिया जाता है। तो यहाँ पे कुछ वॉवल्स हैं हमने इंट्रोड्यूस करे हुए हैं, तो इसमें से बच्चों को आपको जो है वो वॉवल्स चूज़ करवाने हैं। तो जब बच्चे यहाँ पे वॉवल्स इनको, अ, करेंगे तो आप उनसे सर्कल करवाइएगा। तो वॉवल्स हमारे होते हैं जिन्हें हम पहले लिख लेते हैं, that is A E I O U. तो ये हमारे 5 वॉवल्स होते हैं। तो हम देख लेते हैं इसमें कौन-कौन से हैं। A E I O and U. तो ये 5 वॉवल्स जो हैं वो इस तरीके से आप शीट पर बच्चे से करवा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे सर्कल दी कॉन्सोनेंट। तो यहाँ पे जो है हमने कुछ वर्ड्स लिखे हैं जैसे pot, book, friend, banana, dog, lion, home, school and wall. तो इसमें आपको जो है वो बच्चे से कॉन्सोनेंट के ऊपर टिक करवाना है या फिर सर्कल करवाना है। तो कॉन्सोनेंट हमारे हो गए यहाँ पे पी एंड टी, क्योंकि ओ जो है वो हमारा वो है वॉवल। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे बुक, तो कॉन्सोनेंट हो गया हमारा B and K, because O जो है हमारा वो है वॉवल। नेक्स्ट है फ्रेंड, तो F R N D, B N N. इसी तरीके से डॉग है तो D and G, L N, H M, school में आएगा हमारा एस सी एच और एल। नेक्स्ट है हमारा वॉल, तो वॉल में हो गया डब्ल्यू एल एल। तो यहाँ पे हमने जो है वो कुछ वर्ड्स लिखे थे, उसमें से हमने जो है कॉन्सोनेंट जो है वो अलग करवा दिए हैं। इसी प्रकार से आप वॉवल्स भी, जैसे पॉट, बुक, ये जो हमने वर्ड्स लिखे हैं, इसी प्रकार से आप वर्ड्स लिखे उसमें से आप उनको वॉवल्स चूज़ करने के लिए बोल सकते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे हमने जो एक एक्सरसाइज ली है उसमें है circle the vowel in given below. तो इसके अंदर जो है वो हमारे या तो सर्कल करवाने हैं आपने या फिर आप इसमें टिक करवा सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, तो वॉवल हमारे हैं ए आई, काउ में हमारा वॉवल है ओ। बुक, बुक में वॉवल है हमारा ओ ओ, ये वाले दोनों। पेंसिल, पेंसिल में हमारा वॉवल है E and I, E and I. Table में है ए ई, आई में है ई ई। नोज़, नोज़ में हमारा वॉवल है O and E. Cake, cake में हमारा वॉवल है ए ई। नेक्स्ट है हमारा स्कूल, स्कूल में हमारा वॉवल है ओ ओ। तो इस तरीके से आप बना के बच्चों को दे सकते हैं। नेक्स्ट जो पैटर्न है वो है चेंज दी जेंडर, यानी कि यहाँ पे हमने कुछ वर्ड्स लिखे हैं, उनको हमें चेंज करना है जेंडर में। तो हस्बैंड, हस्बैंड का हमारा जो जेंडर बनेगा वो बनेगा wife, W I F E, wife. Girl, girl का जेंडर बनेगा हमारा बॉय। टाइगर, टाइगर का बनेगा हमारा टाइग्रेस। कॉक, कॉक का बनेगा हेन। इसी प्रकार से ब्रदर, ब्रदर का बनेगा सिस्टर। लॉयन, लॉयन का बनेगा लॉयनसेस। डॉटर, डॉटर का बनेगा son. Uncle, aunt. King, king का बनेगा Q U E E N, queen. तो ये क्लास 1 में जो है वो ग्रामर में आप इस तरीके से बच्चे को बना के दे सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आपके kids के लिए अगर आप इस तरह की worksheet अपने बच्चों के साथ शेयर करते हैं। अगर आप ऐसे बना के देंगे तो बच्चे जो हैं वो फटाफट से कर लेंगे, क्योंकि जब आप उनको बुक से डायरेक्ट करने के लिए कहते हैं ना तो बच्चे इतनी जल्दी इंटरेस्टेड नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप अपने हाथ से इस तरीके से बना के देंगे तो वो बहुत ही आसानी से कर लेंगे। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए ताकि आप अपने बच्चों के साथ ईजिली इसको शेयर कर पाएँ। नेक्स्ट है हमारा make plural form by adding E S to the singular noun, यानी कि यहाँ पे सिंगुलर नाउन दिया गया है उसे हमें ऐड करना है प्लूरल में। तो 1 potato, 2 potatoes, P O T A T O E S, potatoes, यानी कि एक पटैटो और दो potatoes. 1 fox, 2 foxes, F O X E X. इसी प्रकार से 1 glass, 3 glasses, G L A double S E S, glasses. 1 box, 8 boxes, B O X E S. 1 bus, 2 buses, B U S E S. तो ये जो ई एस है इसको लगाने से हमारा सिंगुलर से प्लूरल फॉर्म में हो जाता है वो। 1 tomato, 4 tomatoes.
यहाँ पे एक पैटर्न और हम लोग यूज़ करने वाले हैं, choose the name of person, places, animal and thing from given below. तो यहाँ पे हमने कुछ वर्ड्स मेंशन किए हैं और नीचे हमने यहाँ पे कुछ बॉक्सेस बनाए हैं जिसमें है place, person, animal and thing. तो इसमें से हमारे को चूज़ करना है और नीचे यहाँ पे राइट डाउन करवाना है बच्चे से। तो फर्स्ट है हमारा बियर यानी कि भालू, तो बियर आएगा हमारा एनिमल में, B E A R. Temple, temple जो है वो प्लेस है तो वो आएगा हमारा प्लेस में, T E M P L E. Dog, dog हमारा आएगा एनिमल में। दिल्ली, दिल्ली आ गया प्लेस में। नेक्स्ट है हमारा पेन, पेन हो गया थिंग। बेड, बेड भी आ गया हमारा थिंग में। हॉस्पिटल, हॉस्पिटल आ गया हमारा प्लेस में। बुक, बुक आया हमारा थिंग में। टाइगर, टाइगर आ गया हमारा एनिमल में। मुंबई, मुंबई आएगा हमारा प्लेस में। राम, राम जो है वो नेम है, पर्सन का नाम है, तो यहाँ पे आएगा राम। राधा, नेक्स्ट है हमारा राधा, वो भी आ गया हमारा पर्सन में। तो ये बहुत ही इजी तरीके से आप अपने घर पे इसको बना के दे सकते हैं बच्चों के साथ, और बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग के साथ ये करने वाले हैं, क्योंकि उनको इन सब चीज़ों में ना बहुत मज़ा आता है। जब आप worksheet उनको देंगे तो उनका इंटरेस्ट लेवल जो है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाता है और वो बहुत ईजीली इसको कर लेते हैं। तो ये फर्स्ट class का जो worksheet आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। नेक्स्ट है हमारे पास टिक दी करेक्ट वन। यहाँ पे हमने कुछ नेम्स लिखे हैं, rabbit, book, cow, girl, pencil, tiffin box, school, grapes, mother. तो यहाँ पे हमें कुछ आगे हमने ऑप्शंस दिए हैं, तो बच्चे से आपको पूछना है और उनको बोलना है टिक करने के लिए। तो पहला है यहाँ पे रैबिट, रैबिट होता है एनिमल में आता है, तो यहाँ पे है पर्सन, एनिमल। तो रैबिट एनिमल में आता है या पर्सन में आता है, बच्चे से आपको इस तरीके से पूछना है। तो रैबिट होता है हमारा एनिमल, तो हम इसको कर देंगे राइट। बुक, बुक आएगा हमारा थिंग में, पर्सन नहीं है, बुक जो है वो वस्तु है यानी कि थिंग। काउ, काउ माने गाय, तो वो आ गया एनिमल में। गर्ल, गर्ल जो है वो पर्सन है, एनिमल नहीं है, पर्सन है, तो पर्सन पे टिक कर देंगे। पेंसिल, पेंसिल हमारा थिंग है, वस्तु है ना, तो थिंग पे राइट कर देंगे। टिफिन बॉक्स, टिफिन बॉक्स भी हमारा थिंग है। स्कूल प्लेस है या फ्रूट है, स्कूल हमारा है प्लेस।
ग्रेप्स फ्रूट और थिंग, फ्रूट। मदर पर्सन है या एनिमल है? मदर जो है वो व्यक्ति है, पर्सन है, तो इसके ऊपर हम लोग इसको टिक कर देंगे। तो आज मैंने आप लोगों के साथ इंग्लिश की worksheet Share की है फर्स्ट class के लिए। तो आप इस तरीके से अपने बच्चों के साथ इस worksheet को बना के Share कर सकते हैं। उनकी जो भी पुरानी बुक्स हैं या अगर आपके पास करंट बुक अवेलेबल हैं तो उसमें भी आप इस तरीके की worksheet बना सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, Share कीजिएगा और मेरे चैनल को Subscribe कीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Thank you so much, thanks for watching.